गंगल का सबसे बड़ा जानवर कभी भी शेर होता इच नहीं है सबसे बड़ा जानवर कौन होता है लंबाई में जिराफ राइट बड़े में शायद हाती, सबसे फुर्तिला कौन होता है चीता, सबसे क्लेवर कौन होता है लेकिन साला इन में से कुई राजा नहीं होता ना तो यह qualities चाहिए ही नहीं रूल करने के लिए राजा कॉन होता है उसमें ऐसी कोई quality निए ना उचा है, ना भारी है, ना फुर्तीला है, ना कलेवर है उसमें एक आदत है, जो किसी में नहीं है उसमें एक आदा है, जो किसी में नहीं है उसमें क्वालिटी है जो किसी में नहीं है इसका साले का भीली शिस्टम बड़ा गजब है इस से किसी ने पूछा कि तू राजा क्यों है तेरे में तो कैसी कभालिटी नहीं क्या बोलता है मुझे लगता है महीरा जाहूं इसलिव chang시 मैं मुझे लगता है मैं राजाओं अब इस बिलिव सिस्टम से होता क्या है एक्टेट्यूड चेंज इंज चैन अक्चोशन बद जाता है हाथी ने शेर को देखा शेर ने हाथी को देखा, एंकाउन्टर हुआ, आखो का आमना सामना हुआ, अब हाथी ताकतफ़ा है कि शेर, अगर वो पैर डाल दे तो मुझे लगता नहीं, शेर कभी खड़ा हो सकता है, वो सूंड़ में लपेट के फेक दे, तो शेर हम सब हम 100 तो जो जैसा सोचता है वैसा हाथी डिफेंसिम मोड में जाता है और शेर लेकिन हाथी क्या शेर से ताकत वर नहीं है तो जवाब है है लेकिन वैसा है लेकर आप फील करना शुरू कर दो कि आप सब लोग अगले एक साल में रूल कर सकते हो, आपका attitude change हो जाएगा, आपका action plan बदल जाएगा, you can rule the market by defense, मैं दावा दे सकता हूँ आपको, ना ताकत चाहिए, ना education चाहिए, ना गोरा होना चाहिए, ना अंग्रेजी चाहिए, ना बड़े परिवार का आदमी चाहिए, बस तुम्हारा attitude हलगना है चाहिए, कि I'm a winner, that's it, मैं आपको बता दूँ, अभी announcement हो जाए, कि इस बा बंद कर रहे, सो हाथी से कुछ नहीं फरक पड़ेगा तुम्हें, ठीक है, क्योंकि thought process वैसा हो गया उसको लेकर, तो don't be elephant, be a lion, ladies and gentlemen, जिसको देखने के बाद, सुनने के बाद, लोगों के होश फाक्ता हो जाए, आपको जाए,